इंजीनियरिंग सर्विस के जो 10 नॉन टेक सिलेबस है ना, वो हम डिस्कस करेंगे। कब स्टार्ट हुआ था और कहाँ से कैसे देख कर कैसे पढ़ना, ये सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है technical exam में। तो आज हम बात करेंगे इंजीनियरिंग सर्विस का जो 2021 में प्रीलिमिनरी होने वाला है। तो एक नॉन टेक का पेपर होता है। तो नॉन टेक का पेपर होता है जो 200 मार्क्स का होता है, 300 टेक्निकल और 200 नॉन टेक का होता है। तो नॉन टेक के बारे में जो 2017 में ये शुरू नया नॉन टेक हुआ था और 10 सब्जेक्ट को दिया दिए थे यूपीएससी वालों ने, तो उसके बारे में हम डिटेल्स इस वीडियो में बात करेंगे। और मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लीजिए और शेयर कर भी कर दीजिए और मुझे फॉलो भी कर सकते हैं Instagram पे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपके मन में ये भी आता होगा जब ईएससी का जो सेकंड पेपर 200 मार्क्स वाला होता है तो सोचते होंगे कितना पढ़े, 10 सब्जेक्ट हैं तो कितना पढ़े, पहले 2-3 सब्जेक्ट मतलब ऐसे जीएस, बट अभी 10 सब्जेक्ट कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े, तो चीज़ें आपके मन में डाउट आ ही जाता होगा। तो इस वीडियो में देखते हैं कि सब्जेक्ट, पहले हम देखते हैं सब्जेक्ट कौन कौन से हैं। तो सब्जेक्ट का हम देखेंगे तो सब्जेक्ट में आपको मिल जाता है फर्स्ट करंट अफेयर, मैथमेटिक्स और एप्टीट्यूड, और आपको आईसीटी, आईसीटी हो जाता है आपका, मटेरियल साइंस हो जाता है, मटेरियल के साइंस के बाद आपका इथिक्स हो जाता है, ड्राइंग हो जाता है और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट हो जाता है और क्वालिटी मैनेजमेंट होता है, और, और एक और है इन्वायरमेंटल एंड इकोलॉजी। तो ये 10 सब्जेक्ट आपके हैं। तो 10 सब्जेक्ट होते हैं जो ईएससी में 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 100 क्वेश्चन होते हैं, एक क्वेश्चन 2 मार्क्स होता है, यानी 200 मार्क्स के टोटल क्वेश्चन होते हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट इसमें क्या है ना, जैसे दो पेपर आपका टेक्निकल होता है, टेक्निकल में लोग ज़्यादा नंबर लाने के चांसेस बढ़ते हैं और यहाँ से नंबर कम आते हैं। जैसे आपको 50% से भी, से भी यहाँ कम नंबर आते हैं, 70-80 डिपेंड करता है आपको कितना पढ़े हो। तो ये दिमाग में आपके माइंड में हमेशा बना रहता है कहाँ से पढ़े। तो पढ़ने की बात शुरू करते हैं। तो पढ़ने में आपको पहले देखिए हम बात करते हैं मैथमेटिक्स और एप्टीट्यूड। मैथमेटिक्स और एप्टीट्यूड ऐसी चीज़ है, मोस्टली लोग यहाँ से क्वेश्चन अच्छे आते हैं और यहाँ से कर जाते हैं। तो ये दो चीज़ें से यहाँ नंबर गेनिंग वाले होते हैं, यहाँ से दो सब्जेक्ट से आप नंबर ला सकते हो। तो यहाँ से मैथ और एप्टीट्यूड से नंबर आराम से इजीली ला सकते हो। यहाँ से कम से कम 60 मार्क्स के क्वेश्चन आ ही जाते हैं, 60 मार्क्स नियर अबाउट कह सकते हो, 50 से 60 मार्क्स। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाए क्योंकि एप्टीट्यूड और मैथ गेट के लिए भी पढ़ना है और ईएस के लिए पढ़ना है, तो दो ये कॉमन हो जाते हैं, तो इसलिए यहाँ से नंबर आप ला सकते हो। और उसके बाद आपको पड़ता है करंट अफेयर। करंट अफेयर आपको साल भर जब तक कोचिंग कर रहे हो करते पूरा करंट अफेयर आपको डेली पढ़ना है। तो उससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि करंट अफेयर जितना पढ़े हैं उतना ही आ जाएगा, उसमें आपको एक सही हो जाए, दो सही हो जाए या पूरा सही तो नहीं हो सकता करंट अफेयर। तो उस पर थोड़ा सा आप थोड़ा कम पढ़े या पढ़ने का अच्छा लगता है तो पढ़िए। तो 3 सब्जेक्ट ये हो जाते हैं आपके। अब हम बात करते हैं मटेरियल साइंस। मटेरियल साइंस एक बहुत इंपॉर्टेंट है। मटेरियल साइंस के लिए कभी-कभी सिविल, कभी-कभी 2017, 18, 19 बीस। ये जब साल होते हैं कभी कभी मटेरियल साइंस मटेरियल साइंस कभी कभी आपको electricalEngineering के लिए अच्छा हो जाता है, कभी कभी आपको मैकेनिकल के लिए अच्छा हो जाता है, कभी कभी सिविल के लिए अच्छा होता है, तीनों कॉमन होके ये बनता है। तो एक चीज़ है, कभी सिविल से क्वेश्चन पूछ लेता है, स्ट्रेस स्ट्रेन सोम से क्वेश्चन पूछ लेता है, तो उससे कॉमन हो जाता है। तो मटेरियल साइंस से भी 10 से 15 क्वेश्चन आपका बन जाता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, मटेरियल साइंस हो गया। ओके, आपकी अब बढ़ते हैं क्वालिटी और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। क्वालिटी और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट थोड़ा बहुत सेम है, कुछ कुछ यूनिट आपको सेम मिल जाएगा। तो यहाँ से भी अच्छे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सिविल के लिए ज़्यादा अच्छा हो जाता है, क्योंकि सिविल का एक सब्जेक्ट होता है सीपीएम बट, तो वहाँ से ये चीज़ें थोड़ा ईजी हो जाता है। क्वालिटी मैकेनिकल के लिए अच्छा हो जाता है, तो वहाँ के लिए अच्छा हो जाता है। दोनों से क्वेश्चन बीस क्वेश्चन नियर अबाउट दोनों से मिला के आते हैं, ये भी ठीक है। आप यहाँ से भी थोड़ा सा एक दो बार पढ़ेंगे तो हो जाएगा, क्योंकि ये ज़्यादा टफ नहीं होता, बस क्वेश्चन पूछे यहाँ से कभी कोई न्यूमेरिकल पूछ लेता है वो आपका मटेरियल से, तो वो चीज़ें हैं गाइस। जैसे आपको T Q M total quality management और आप सारी चीज़ें वहाँ से भी तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट से सी पी एम पर से जो होता है वो से क्वेश्चन आपका आ जाता है गाइस। तो ये भी हो गया आपका, हो गया पाँच छः सिक्स हो गए। आपका बचता है आपका आईसीटी, आईसीटी बचता है, आईसीटी इंफॉर्मेशन वाले हैं, तो वहाँ से आपको करंट में जाके पढ़ना होगा, थोड़ा बहुत करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं, या बहुत सारे आपको गवर्नमेंट के साइट जो ऐप्स अभी तक बनाते हैं, एप्लीकेशन जो बनाते हैं, या कोई वेबसाइट बनाते हैं जो हम लोगों को फ़ायदा हो या पब्लिक लोगों को वो चीज़ फ़ायदा हो, तो वो आईसीटी वहाँ से रिलेशन करके बन जाती है। भी से पाँच से सात कभी दस क्वेश्चन के नियर अबाउट पहुँच जाता है गाइस, ये डिपेंड करता है। ओके, आपको आईसीटी हो गया, क्वालिटी हो गया, प्रोजेक्ट हो गया। अब बात करते हैं एक ड्राइंग होती है। ड्राइंग ज़्यादा तो सिविल के लिए, खासकर सिविल में ऐसे तो डिग्री में बहुत कम पढ़ाया जाता है, ये डिप्लोमा वाले के लिए अच्छा से पढ़ाया जाता है, बट हाँ सिविल वाले थोड़ा बहुत अच्छे से कर लेते हैं। ये कॉमन मान लीजिए सिविल वालों के लिए थोड़ा अच्छा होता है। तो ड्राइंग से भी कभी कभी क्वेश्चन ज़्यादा आ जाता है, कभी कभी कम आता है, कभी एक से दो क्वेश्चन पूछता है, कभी तीन क्वेश्चन, कभी सात आठ क्वेश्चन मैक्सिमम पूछता है। तो ड्राइंग थोड़ा कॉन्सेप्ट वाला है, समझने वाला, टॉप व्यू फ्रंट व्यू कैसे यहाँ से भी हम लगाते हैं, तो ये चीज़ें वहाँ से पूछता है, तो ये चीज़ें हैं, तो यहाँ से भी आपको कर सकते हैं। आपका बचता है इन्वायरमेंटल बचता है, और इन्वायरमेंटल भी एक इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है। अब इन्वायरमेंटल और इथिक्स, तो इन्वायरमेंटल की बात कर लिया जाए तो इन्वायरमेंटल बहुत सबके लिए कॉमन हो जाता है, क्योंकि इन्वायरमेंटल से इन्वायरमेंटल एंड इकोलॉजी जो बीटेक में फर्स्ट ईयर में मोस्टली लोग पढ़ते हैं, तो इन्वायरमेंटल से भी क्वेश्चन अच्छे आते हैं, ऐसा नहीं कि ईजी आता है। तो कभी सिविल से भी कुछ ऐसे जो हमारा सिविल इन्वायरमेंटल में पढ़ते हैं ना सेकंड पार्ट से कुछ क्वेश्चन पूछ लेता है, तो वहाँ से भी थोड़ा सा हो सकता है, और इन्वायरमेंटल कॉमन होता है इसलिए बहुत सारे कॉमन क्वेश्चन पूछे, ये भी दस से बारह पंद्रह क्वेश्चन मोस्टली चला जाता है। और इथिक्स की बात की जाए, इथिक्स ना कितनों भी पढ़ लो ना, ऐसा नहीं, आपकी इथिक्स उस पर डिपेंड करता है, आपके इंग्लिश थोड़ी अच्छी होनी चाहिए, वर्ड जो पूछता है ना उससे समझ में आना चाहिए। तो इथिक्स से चार से पाँच क्वेश्चन आता है, ज़्यादा नहीं आता है। तो ये चीज़ पूरे सब्जेक्ट में डिस्कस कर लिया। और हाँ, अब क्या चीज़ अब किस कौन सा कोचिंग से बुक लिया जाए ये भी एक डिपेंड करता है कौन सा किसका। जैसे अब मेडीजी और iesmaster की बात किया जाए तो मेडीजी का बहुत ओ सॉरी मेडीजी का जो कंटेंट है ना वो ठीक है, मतलब वहाँ से पढ़ोगे तो मोस्टली हो जाएगा, बट वो कम में अच्छा देते हैं। बट iesmaster भी कम ज़्यादा भी होता है और अच्छा भी होता है, बहुत ज़्यादा मोटी मोटी बुकें देती हैं, बट उतना पढ़ने का टाइम शायद आपको ना दे सको और देना बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो इसलिए वहाँ बहुत मोटी मोटी बुकें हो जाती हैं। और एज ए टीचर देखा जाए तो ई एस मेडीजी में थोड़ा अच्छा पढ़ाया जाता है compare to the iesmaster। तो ये चीज़ें थी नॉन टेक की बात है। नॉन टेक ओवरऑल देखा जाए तो 80 से 90 मार्क्स है और 100 प्लस बहुत कम ही लोगों का आता है, टॉपर का आता है। तो 80 से 90 के बीच ला रहे हो मार्क्स तो गुड मार्क्स माना जाता है, और 95 100 के बीच वो भी अच्छा है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा, और मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए मैं क्या इंप्रूवमेंट करूँ अपने वीडियो में। और एक गिवअवे चल रहा है तो गिवअवे का यहाँ पे आई बटन में लिंक है, वहाँ पे जाइए देखिए, और अच्छा है, एक बुक आपके लिए है। तो थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए। Have a nice day, bye bye, take care, खुदा हाफिज़, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ।